नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। दोस्तों आज मैं आपको यहाँ पर क्लास टेन अर्थशास्त्र का चैप्टर वन का क्वेश्चन आंसर करवाऊंगा। दोस्तों सारे क्वेश्चंस आपके बुक के हैं, ठीक है। आप चाहे तो सारे क्वेश्चन लिख सकते हैं, फेयर कॉपी आप बना सकते हैं, ठीक है, और सारे question answer same to same लिख सकते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन पर आप ध्यान दीजिए, arthvyvastha kise kahte hai। सबसे पहले आपको यहाँ पर अर्थव्यवस्था के बारे में बता देना है। आइए इसका आंसर देखते हैं। देखिए, अर्थव्यवस्था एक ऐसा तंत्र या ढांचा है, ठीक है, जिसके अंतर्गत विभिन्न प्रकार की आर्थिक क्रियाएं संपादित की जाती है। दोस्तों बातों को आप ध्यान से समझिए। देखिए, ये जो अर्थव्यवस्था है, ठीक है, ये तंत्र है या ढांचा है, ठीक है। अर्थव्यवस्था को आप तंत्र या ढांचा जो आप बोल सकते हैं, ठीक है। तो इस तंत्र या ढांचा के अंतर्गत जो है अलग-अलग तरह के आर्थिक क्रियाएं की जाती है। दोस्तों आर्थिक क्रियाएं क्या होती है, समझिएगा बातों को। पैसे से संबंधित क्रियाओं को आर्थिक क्रियाएं कहते हैं, ठीक है। पैसे से संबंधित कार्यों को आर्थिक क्रियाएं कहते हैं। यानी कोई भी काम करते हैं जहां पर पैसा का उपयोग हुआ उसे आप आर्थिक क्रिया कहेंगे, ठीक है। जैसे कृषि हुआ तो खेती करने के लिए क्या चाहिए, पैसा चाहिए, क्योंकि बीज खरीदना है, खाद खरीदना है, सिंचाई करना है, इन सब चीज़ों के लिए पैसा चाहिए, ठीक है। यानी यह एक आर्थिक क्रिया हुआ। व्यापार, देखिए व्यापार करेंगे तो आपको स्टाफ रखना पड़ेगा, तो स्टाफ को जो आपको सैलरी देना पड़ेगा, या फिर व्यापार में कुछ सामान खरीदना है, बेचना है, यानी इस सब चीज़ों में जो है पैसा का उपयोग हो रहा है, तो यह एक आपका आर्थिक क्रिया है, ठीक है। बैंकिंग, तो बैंकिंग में आपको पता है कि इसमें पैसा चाहिए, ठीक है। बीमा हुआ, इंश्योरेंस जो करवाते हैं, ठीक है, उसमें भी पैसा चाहिए। परिवहन, यानी आपको पटना से दिल्ली जाना है तो उसके लिए आपको पैसा चाहिए, ये भी हुआ। संचार, यानी आपको बातचीत करना है फ़ोन पर, तो इसके लिए क्या चाहिए, आपको पैसा चाहिए। यानी कुछ भी हो जो है, कृषि है, व्यापार है, बैंकिंग है, बीमा है, परिवहन है, संचार है, सब में आपको पैसा चाहिए, ठीक है। यानी यह एक आर्थिक क्रिया है, ठीक है। अब आपको यहाँ पर पैराग्राफ चेंज कर देना है, उसके बाद लिखना है दूसरी ओर लोगों को रोजगार के अवसर प्रदान करती है। मान लीजिए कोई व्यक्ति जो है व्यापार करना शुरू किया, ठीक है, तो व्यापार में वो अकेले व्यापार नहीं कर सकता है, उसको स्टाफ चाहिए, तो स्टाफ को क्या करेगा, वो पैसा देगा, यानी वहाँ पर जो है रोजगार का अवसर मिल जाता है, ठीक है। यानी आर्थिक क्रिया जो है लोगों को रोजगार का अवसर देती है, रोजगार देती है, ठीक है, ताकि वे अपनी आवश्यकताओं की संतुष्टि हेतु देश में उत्पादित वस्तुओं एवं सेवाओं का क्रय कर सके। दोस्तों अगर किसी व्यक्ति को रोजगार प्राप्त होता है, इसका मतलब हुआ कि उसे पैसा मिलेगा, सैलरी मिलेगा, ठीक है, तो उस पैसे से जो है उसकी जो भी आवश्यकताएं हैं, उस वस्तु और जो भी आवश्यकताएं हैं उसकी संतुष्टि हेतु जो भी वस्तु है, सेवाएं हैं, उसको वो खरीद पाएगी, ठीक है। तो यही सारी बातें हैं, इन सारी बातों को आपको पढ़ लेना है, ठीक है। नंबर टू पर आप ध्यान दीजिए, देखिए क्या है।
मिश्रित अर्थव्यवस्था क्या है? दोस्तों मिश्रित अर्थव्यवस्था के बारे में आपको जानना है, इसे समझिए। मिश्रित अर्थव्यवस्था ऐसी अर्थव्यवस्था है जिसमें पूंजीवादी तथा समाजवादी अर्थव्यवस्था का मिश्रण होता है। दोस्तों सिंपल सा याद रखिए, देखिए दोस्तों आपको कोई ऐसा अर्थव्यवस्था दिखाई दे, ठीक है, जहां पर पूंजीवादी और समाजवादी, ठीक है, जहां पर पूंजीवादी और समाजवादी दोनों अर्थव्यवस्था हो, उसे आप मिश्रित अर्थव्यवस्था कहेंगे। यानी कि पूंजीवादी और समाजवादी ये दोनों अर्थव्यवस्था मिलकर जो है मिश्रित अर्थव्यवस्था का निर्माण करती है, ठीक है। यहाँ पर आपको पैराग्राफ चेंज कर देना है, समझे। उसके बाद आपको लिखना है मिश्रित अर्थव्यवस्था में उत्पादन के साधनों का स्वामित्व सरकार तथा निजी व्यक्तियों के पास होता है। दोस्तों देखिए, जिस देश में मिश्रित अर्थव्यवस्था होता है, ठीक है, वहां पर जो भी वस्तुएं होती है, उत्पादन जो भी चीजें होती है, उस पर जो है स्वामित्व यानी उसका मालिक जो है सरकार भी होता है और कोई निजी व्यक्ति भी होता है। जैसे कि देखिए रेलवे है, ठीक है, तो रेलवे का मालिक कौन है? तो रेलवे का मालिक सरकार है, ठीक है। जैसे कि लीजिए कोई होटल है, ठीक है, रेस्टोरेंट, उसका मालिक कौन होता है? उसका मालिक कोई निजी व्यक्ति होता है। यानी भारत जो है यहाँ पर जो है संपत्तियों का या फिर जो भी साधन उसका मालिक जो है सरकार भी होता है और कोई निजी व्यक्ति भी होता है। यानी कि भारत में जो है मिश्रित अर्थव्यवस्था है, इस बात को याद रखिएगा, ठीक है। यह अर्थव्यवस्था पूंजीवाद एवं समाजवाद के बीच का रास्ता है। दोस्तों मिश्रित अर्थव्यवस्था जो है ये ना तो पूरी तरह से पूंजीवाद है, ठीक है, और ना ही पूरी तरह से समाजवाद है, बल्कि मिश्रित अर्थव्यवस्था जो है ये पूंजीवाद एवं समाजवाद के बीच का रास्ता है, इसे आप याद रखिए, ठीक है। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर तीन आपके सामने है, इसे आपको पढ़ना है। सतत विकास क्या है? दोस्तों सौ तो तो सतत मतलब लगातार, ठीक है, यानी लगातार विकास क्या है ये आपको बताना है। आइए इसका आंसर देखते हैं। ऐसा विकास जो कि जारी रह सके, ठीक है, टिकाऊ बना रह सके, ठीक है, सतत विकास है। दोस्तों देखिए विकास कई तरह से होता है, कुछ विकास होता है आज हुआ फिर बंद हो गया विकास होना, वैसा नहीं, मतलब देश जो है दिन ब दिन आगे बढ़ते रहे, विकास होते रहे, टिकाऊ बना रहे, विकास टिकाऊ बना रहे, उससे ही आप कहेंगे सतत विकास, ठीक है। सतत विकास में न केवल वर्तमान पीढ़ी बल्कि भावी पीढ़ी के विकास को ध्यान में रखा जाता है। दोस्तों ये जो आपका सतत विकास है, ठीक है, इसमें क्या होता है, इसमें जो है ना वर्तमान पीढ़ी का विकास तो हम करते हैं, ठीक है, लेकिन वर्तमान पीढ़ी के साथ साथ जो है भावी पीढ़ी, यानी कि हमारे बाद की जो पीढ़ी होगी, आपके जो बच्चे होंगे वो आपकी भावी पीढ़ी हुआ, ठीक है, तो उनको भी आपको ध्यान में रखना है। यही बात कहता है सतत विकास, यानी ये कहता है कि आप खुद का विकास कीजिए, ठीक है, लेकिन आपके बाद जो आपके बच्चे होंगे, आपकी जो भावी पीढ़ी होंगे, उनका भी विकास को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अब आपको यहाँ पर पैराग्राफ चेंज कर देना है, उसके बाद लिखना है आने वाली पीढ़ी की आवश्यकताओं से समझौता किए बिना, ठीक है, वर्तमान पीढ़ी की आवश्यकताओं को पूरा करने हेतु विकास ही सतत विकास है। दोस्तों जैसे कि आप मान लीजिए अभी पानी पी रहे हैं, ठीक है, तो आपके बाद की जो पीढ़ी होगी, आपके जो बच्चे होंगे वो ही पानी पिएंगे। अगर आप पानी का दुरुपयोग करेंगे तो आने वाली पीढ़ी के सामने जो है एक बहुत बड़ी समस्या उत्पन्न हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि आपको पता है कि पानी का स्तर जो है दिन ब दिन नीचे गिरती जा रही है, ठीक है, पानी की कमी दिन ब दिन हो रही है, ठीक है। इसीलिए कहता है कि कुछ भी आप जो काम कर रहे हैं, ठीक है, वो सोच समझ कर कीजिए, ठीक है, क्योंकि आप जिस चीज़ का उपयोग कर रहे हैं आने वाली जो पीढ़ी है वो भी उसका उपयोग करेगी। वही सारी बात यहाँ पर कहता है कि आने वाले पीढ़ी की आवश्यकताओं से समझौता किए बिना, ठीक है, वर्तमान पीढ़ी की आवश्यकताओं को पूरा करने हेतु विकास ही जो है सतत विकास है, ठीक है। नंबर फोर पर आप ध्यान दीजिए, देखिए आर्थिक नियोजन क्या है। दोस्तों आइए आर्थिक नियोजन के बारे में जानेंगे। इसका आंसर देखिए, आर्थिक नियोजन का अर्थ राष्ट्र की प्राथमिकताओं के अनुसार देश के संसाधनों का अलग-अलग विकास के कार्यों में प्रयोग करना है। दोस्तों नियोजन, नियोजन मतलब क्या होता है कि योजना बनाना, योजना, कुछ काम करने से पहले जो योजना बनाया जाता है ना उसी को होता है नियोजन, ठीक है। तो आर्थिक नियोजन क्या हुआ दोस्तों, देखिए सरकार जो है करता करते क्या है कि आर्थिक नियोजन बनाता है, ठीक है, और देश में जो भी संसाधन है, ठीक है, उसका उपयोग जो है प्राथमिकताओं के अनुसार, यानी जहां पर जो है संसाधन का सबसे अधिक जरूरत है वहीं पर उसका उपयोग किया जाए, ऐसा बात कहता है आर्थिक नियोजन, ठीक है। ये जो आर्थिक नियोजन ये क्या क्या कहता है, ये कहता है देश में जो भी संसाधन है, ठीक है, उसका उपयोग जो है प्राथमिकताओं के अनुसार कीजिए, यानी कि जहां पर जिसका अधिक जरूरत है वहीं पर उसका उपयोग कीजिए, ठीक है, यही सारी बातें कहती है। दोस्तों आगे देखिए, भारत में यह कार्य राष्ट्रीय विकास परिषद, ये जो ऐप यहाँ पर, यहाँ पर इसे आपको दे देना है, ठीक है, यहाँ पर ये नहीं होगा, ठीक है। तो भारत में यह कार्य जो है राष्ट्रीय विकास परिषद एवं नीति आयोग के माध्यम से किया जाता है। दोस्तों ये जो आर्थिक नियोजन है ये दुनिया के सभी देश करते हैं, ठीक है, लेकिन भारत में जो है आर्थिक नियोजन इसका कार्य कौन करता है? तो राष्ट्रीय विकास परिषद एवं नीति आयोग, इसी के माध्यम से जो है भारत में आर्थिक नियोजन किया जाता है, ठीक है। अब आपको यहाँ पर पैराग्राफ चेंज कर देना है, समझे। आर्थिक नियोजन का उद्देश्य राष्ट्र की विकास दर को बढ़ाना, कृषि एवं उद्योग का आधुनिकीकरण, सामाजिक न्याय आदि है। दोस्तों आर्थिक नियोजन जो किया जाता है इसका उद्देश्य क्या, आखिर क्यों आर्थिक नियोजन किया जाता है, ये आपको बताना है। देखिए राष्ट्र की जो विकास दर है उसको बढ़ाना, यानी देश का जल्दी जल्दी विकास हो, देश आगे बढ़े, इसके लिए जो है आर्थिक नियोजन किया जाता है, ठीक है। कृषि एवं उद्योग का आधुनिकीकरण, दोस्तों देखिए खेती जो है, खेती में जो है किसान जो खेती करते हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा फसल उगा सके, उपजाऊ हो सके फसल उनका, उद्योग जो फैक्ट्री है उसका आधुनिकीकरण हो सके, इन सब चीज़ों के लिए जो है आर्थिक नियोजन किया जाता है, ठीक है। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मानव विकास रिपोर्ट। मानव विकास रिपोर्ट क्या है? ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट ये क्या होता है, इसे समझिए। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा प्रकाशित मानव विकास रिपोर्ट अलग-अलग देशों की तुलना, ठीक है दोस्तों समझिएगा बातों को, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा, ठीक है, प्रकाशित मानव विकास रिपोर्ट अलग-अलग देशों की तुलना वहां के लोगों के शैक्षणिक स्तर, उनकी स्वास्थ्य स्थिति तथा प्रति व्यक्ति आय के आधार पर करती है। दोस्तों देखिए समझिएगा बातों को, संयुक्त राष्ट्र जो है, ठीक है, संयुक्त राष्ट्र जो है ये ना एक रिपोर्ट बनाती है। क्या बनाती है? रिपोर्ट बनाती है, मानव विकास रिपोर्ट बनाती है, ठीक है। और इस मानव विकास रिपोर्ट के द्वारा जो है दुनिया के जो देश हैं, अलग-अलग देश जो हैं, वहाँ की जो शैक्षणिक स्तर है, यानी किस तरह से वहाँ की शिक्षा व्यवस्था है, ठीक है, उनकी स्वास्थ्य स्थिति जो है, ठीक है, यानी किस तरह की बीमारी देश में फैली हुई है, किस देश में कौन सा बीमारी, कौन सा रोग सबसे ज़्यादा फैला हुआ है, ठीक है, प्रति व्यक्ति या यानी उस देश की अमीर है गरीब है, इन सब चीज़ों के आधार पर जो है संयुक्त राष्ट्र जो है मानव विकास रिपोर्ट तैयार करता है, ठीक है। देखिए समझिएगा बातों को, देखिए, दुनिया में कई देश होते हैं, ठीक है, तो अलग अलग देश की जो शैक्षणिक स्तर है, यानी शिक्षा की जो स्तर है, यानी कि कौन सा देश जो है ज़्यादा, किस देश में सबसे ज़्यादा शिक्षा है, कौन सा देश में अनपढ़ लोग ज़्यादा हैं, ऐसी बातों को मतलब ऐसे स्तर पर जो है रिपोर्ट तैयार करता है, ठीक है। किस देश में कैसी बीमारी फैली हुई है, कौन सा अमीर देश है, कौन सा गरीब देश है, इनके आधार पर जो है संयुक्त राष्ट्र मानव विकास रिपोर्ट तैयार करती है, ठीक है। अब देखिए आगे क्या है, मानव विकास रिपोर्ट के अंतर्गत मानव विकास सूचकांक के तीन सूचक हैं। दोस्तों यहाँ पर आपके सामने देखिए तीन सूचक दिया गया है, जीवन आशा, शिक्षा प्राप्ति, जीवन स्तर। तीनों को आप याद कर लीजिए, जीवन आशा, शिक्षा प्राप्ति, जीवन स्तर। ये क्या है? ये तीन सूचक हैं जो कि मानव विकास रिपोर्ट के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। नंबर सिक्स क्वेश्चन को देखिए, क्वेश्चन क्या है आपके सामने दोस्तों, क्वेश्चन है आपका आधारिक संरचनाओं पर प्रकाश डालें, आधारिक संरचनाओं पर प्रकाश डालें, ठीक है। आइए इसका आंसर देखते हैं। आधारिक संरचना का मतलब उन सुविधाओं तथा सेवाओं से है जो देश के आर्थिक विकास के लिए सहायक होते हैं। दोस्तों आधारिक संरचना, ठीक है दोस्तों, देश में कई सारे सुविधाएं और सेवाएं हैं, ठीक है दोस्तों, ऐसी सुविधाएं और सेवाएं जो देश के आर्थिक विकास के लिए सहायक हो, उसे आप आधारिक संरचना कहेंगे। समझिए बातों को, ऐसी सुविधाएं और सेवाएं, ठीक है, जो देश के आर्थिक विकास के लिए, यानी जो देश के गरीबी को मिटा सके, ठीक है, उसमें सहायक हो, उसे आप कहेंगे आधारिक संरचना। ओके, यहां पर देखिए, वे सभी तत्व जैसे बिजली, पैराग्राफ चेंज कर देना है आपको, उसके बाद लिखना है, वे सभी तत्व जैसे बिजली, परिवहन, संचार, बैंकिंग, स्कूल, कॉलेज, अस्पताल आदि देश के आर्थिक विकास के आधार हैं। दोस्तों अगर किसी देश का विकास करना है, ठीक है, अगर किसी देश का विकास करना है तो बिजली व्यवस्था जो है, परिवहन व्यवस्था जो है, संचार जो है, बैंकिंग जो है, स्कूल जो है, कॉलेज जो है, अस्पताल जो है, इनका विकास आपको करना ही पड़ेगा, ठीक है। ये सारी बेसिक बातें हैं, इससे जो है इनका विकास करने के बाद ही भी ही जो है देश का विकास संभव है, इस बात को याद रखिएगा, ठीक है। आगे देखिए, उन्हें देश का, ठीक है, उन्हें देश का आधारिक संरचना या फिर आधारभूत ढांचा कहा जाता है। दोस्तों ये सब चीज़ें जो है, देखिए ये सब चीज़ें, बिजली जो है, परिवहन जो है, संचार है, बैंकिंग है, स्कूल है, कॉलेज है, अस्पताल है, ये सब क्या है? ये सब किसी भी देश का आधारभूत ढांचा है, ठीक है, यानी आधारिक संरचना है, इसे याद रखिए। इनके विकास के द्वारा ही देश का विकास संभव है।
किसी देश के आर्थिक विकास में आधार संरचना का महत्वपूर्ण स्थान होता है, ठीक है। जिस देश का आधारभूत ढांचा जितना अधिक विकसित होगा, ठीक है, वह देश उतना ही अधिक विकसित होगा। दोस्तों, दुनिया का कोई भी देश है, ठीक है, अगर जिस देश का आधारभूत ढांचा, ठीक है, वो जितना अधिक विकसित होगा, ठीक है, वह देश जो है उतना ही अधिक विकसित होगा, इसे आप याद रखिए, ठीक है। अब आइए लॉन्ग टाइप क्वेश्चन यानी दीर्घ उत्तरीय प्रश्न को पढ़ेंगे, ठीक है। अब आपको यहां पर ध्यान देना है, अर्थव्यवस्था की संरचना से क्या समझते हैं, अर्थव्यवस्था की संरचना से क्या समझते हैं, इन्हें कितने भागों में बांटा गया है, इससे आपको जानना है। दोस्तों आइए इसका आंसर देखते हैं। देखिए, अर्थव्यवस्था की संरचना का मतलब विभिन्न उत्पादन क्षेत्रों में इसके विभाजन से है। दोस्तों बातों को सिंपल सा यहाँ पर दे दिया गया आपके सामने, आप इसे पढ़ लीजिए। देखिए, अर्थव्यवस्था की संरचना, इसका मतलब क्या है, तो सिंपल सा लिख दिया है कि विभिन्न उत्पादन क्षेत्रों में इसके विभाजन से है, ठीक है। अर्थव्यवस्था में विभिन्न प्रकार की आर्थिक क्रियाएं की जाती है। दोस्तों आर्थिक क्रियाएं क्या होती है आपको मैंने बताया है कि पैसे संबंधित, पैसों से संबंधित कार्यों को आर्थिक क्रियाएं कहते हैं, ठीक है। इन क्रियाओं को मोटे तौर पर तीन भागों में बांटा जाता है। दोस्तों आर्थिक क्रियाओं को जो है तीन भागों में बांटा जाता है, इससे आपको याद कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर आपके सामने पहला भाग है प्राथमिक क्षेत्र। प्राथमिक क्षेत्र को आप समझ लीजिए। देखिए प्राथमिक क्षेत्र क्या होता है, प्राथमिक क्षेत्र को कृषि क्षेत्र कहा जाता है। दोस्तों खेती क्या है, खेती, खेती से संबंधित जो भी कार्य होते हैं वो प्राथमिक क्षेत्र में आता है, इसे आप दिमाग में डाल लीजिए, ठीक है। इसके अंतर्गत कृषि, पशुपालन, मछली पालन, जंगलों से वस्तुओं को प्राप्त करना जैसी व्यवस्था आती है। दोस्तों प्राथमिक क्षेत्र में क्या क्या आती है तो याद रखिए, प्राथमिक क्षेत्र में कृषि आ गया, ठीक है, पशुपालन आ गया, मछली पालन आ गया, जंगलों से अगर कोई वस्तु आप प्राप्त करते हैं वो भी आपका प्राथमिक क्षेत्र में आ गया। जैसे कि आप आम का खेती करें, आम हुआ, लीची हुआ, कटहल हुआ, ये सब कहाँ से मिलती है, जंगलों से मिलती है। यानी कि ये सब चीज़ें आपका प्राथमिक क्षेत्र में आ गया, इसे आप याद रखिए, ठीक है। नंबर टू देखिए, द्वितीयक क्षेत्र देखिए, इसमें क्या क्या आता है। द्वितीयक क्षेत्र को औद्योगिक क्षेत्र कहा जाता है। औद्योगिक मतलब व्यापार, ठीक है, उद्योग धंधा, फैक्ट्री सब जो हुआ, ठीक है, ये सब चीजें जो है द्वितीयक क्षेत्र में आ गया। इसके अंतर्गत खनिज व्यवस्था, निर्माण कार्य, जनोपयोगी सेवाएं जैसे गैस और बिजली आदि उत्पादन आते हैं। दोस्तों फैक्ट्री में खनिज तो चाहिए ही, ठीक है, निर्माण कार्य चाहिए, यानी घर का निर्माण कर रहे हैं आप, अपना घर बना रहे हैं तो वो आपका द्वितीय क्षेत्र में आ गया, ठीक है। फैक्ट्री बनवा रहे हैं, मॉल बनवा रहे हैं, वो सब आपका द्वितीय क्षेत्र में आ गया, ठीक है। गैस हुआ, बिजली हुआ, ये सब चीजें द्वितीय क्षेत्र में आ गया, इसे आप याद रखिए, ठीक है। यानी कि द्वितीय क्षेत्र में जो जो भी औद्योगिक क्षेत्र है, देखिए जो भी औद्योगिक यानी फैक्ट्री से संबंधित जो भी काम हुआ, ये सब चीजें द्वितीय क्षेत्र में आ जाता है। तो इसे आप पढ़ लीजिए, द्वितीय क्षेत्र में जो है औद्योगिक क्षेत्र आता है या फिर द्वितीय क्षेत्र को औद्योगिक क्षेत्र कहा जाता है, जो आप बोल सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए तृतीय क्षेत्र, देखिए तृतीय क्षेत्र, तृतीय क्षेत्र को सेवा क्षेत्र कहा जाता है। दोस्तों सेवा क्षेत्र यानी तृतीय क्षेत्र, याद रखिए सेवा क्षेत्र यानी तृतीय क्षेत्र। इसके अंतर्गत बैंक एवं बीमा, परिवहन, संचार एवं व्यापार आदि क्रियाएं सम्मिलित होती है, इसे सेवा क्षेत्र कहा जाता है। जैसे कि आपने कोई नौकरी करने वाला आदमी देखे होंगे, ठीक है, नौकरी जो करता है, जॉब करता है, चाहे गवर्नमेंट हो, सरकारी हो या फिर प्राइवेट हो, ठीक है, तो वो क्या हुआ, वो आपका तृतीय क्षेत्र में आ जाता है, ठीक है, जिसे हम सेवा क्षेत्र कहते हैं। तो सेवा क्षेत्र में आपका बैंक आ जाता है, बीमा आ जाता है, परिवहन आ जाता है, संचार आ जाता है, व्यापार आ जाता है, ये सब चीज़ें आपका तृतीय क्षेत्र में आ जाता है, ठीक है। और दोस्तों याद रखिए तृतीय क्षेत्र को जो है सेवा क्षेत्र कहा जाता है। ये क्वेश्चन आपके ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है कि किस क्षेत्र को सेवा क्षेत्र कहा जाता है, तो याद रखिए तृतीय क्षेत्र को सेवा क्षेत्र कहा जाता है। नंबर टू पर आप ध्यान दीजिए, देखिए आर्थिक विकास क्या है, आर्थिक विकास तथा आर्थिक वृद्धि में अंतर बतावें। दोस्तों आइए इसे पढ़ते हैं, आर्थिक विकास क्या है, ठीक है, और साथ साथ आपको आर्थिक विकास और आर्थिक वृद्धि में अंतर बताना है। आर्थिक विकास, ठीक है, आर्थिक विकास वह प्रक्रिया है जिसके अंतर्गत किसी भी देश की प्रति व्यक्ति आय में एक लंबी समय तक वृद्धि होती है। आर्थिक विकास का मुख्य उद्देश्य अर्थव्यवस्था के सभी क्षेत्रों में उत्पादकता का उच्च स्तर प्राप्त करना होता है। दोस्तों यहां पर पढ़िए, देखिए क्या कहता है। सबसे पहले आपको आर्थिक विकास के बारे में बता देना है, ठीक है, उसके बाद आगे बात करना है। देखिए आर्थिक विकास जो है एक प्रक्रिया है, ठीक है, इसे आप याद रखिए, ठीक है। और इस प्रक्रिया के अंदर क्या होता है, इस प्रक्रिया के अंदर जो है प्रति व्यक्ति आय, यानी प्रत्येक व्यक्ति का आय जो है उसके आय में जो है एक लंबी समय तक वृद्धि होती है, यानी आय जो है वो बढ़ता ही रहे, क्या हो, बढ़ता ही रहे, यानी आर्थिक विकास होता ही रहे, विकास होता ही रहे, मेरा इनकम जो होता ही रहे, मेरा आय बढ़ता ही रहे, ठीक है।
आर्थिक विकास का मुख्य उद्देश्य जो है अर्थव्यवस्था के सभी क्षेत्रों में उत्पादकता का उच्च स्तर प्राप्त करना है। यानी आर्थिक विकास, विकास करना यानी बढ़ते ही रहना है। इसका उद्देश्य है कि अर्थव्यवस्था में जो जो क्षेत्र आता है और सभी क्षेत्रों में जो है हमेशा हमें उच्च स्तर यानी कि आगे बढ़ते ही रहना है, ठीक है, पीछे नहीं हटना है। अब देखिए आर्थिक विकास तथा आर्थिक वृद्धि में अंतर, यहां पर पढ़िए। आर्थिक विकास तथा आर्थिक वृद्धि में सामान्यतः कोई अंतर नहीं माना जाता है। तो वैसे अगर देखा जाए, ठीक है, तो आर्थिक विकास और आर्थिक वृद्धि में अंतर नहीं है, ठीक है, लेकिन थोड़ा डीप में जाकर, गहराई में जाकर देखेंगे ना तो आपको अंतर दिखाई देगा, ठीक है। दोनों को एक दूसरे के स्थान पर जो है प्रयोग किया जाता है, यानी जहां पर आर्थिक विकास की जरूरत है वहां आर्थिक विकास बोलेंगे, जहां पर आर्थिक वृद्धि का अंतर है आ, मतलब उपयोग है वहां पर आर्थिक वृद्धि बोलेंगे, ठीक है। लेकिन अर्थशास्त्र के विशेषज्ञ ने जो है इन दोनों में अंतर बताते हैं। देखो ये जो है आर्थिक विकास और आर्थिक वृद्धि, ठीक है, अर्थशास्त्र के विशेषज्ञ जो है इन दोनों में अंतर बताते हैं, इस बात को याद रखिए। यानी अर्थशास्त्र के जो भी विशेषज्ञ हैं वो कहते हैं कि आर्थिक विकास और आर्थिक वृद्धि में अंतर है, ठीक है। यहां पर आपके सामने एक अर्थशास्त्री का नाम दिया गया है, श्रीमती उर्सला हिक्स। ये क्या कहते हैं, देखिए श्रीमती उर्सला हिक्स कहते हैं वृद्धि शब्द का प्रयोग आर्थिक दृष्टि से विकसित देशों के संबंध में किया जाता है, ठीक है। दोस्तों आर्थिक वृद्धि यानी वृद्धि शब्द का उपयोग किसके लिए किया जाता है, तो देखिए वृद्धि शब्द का जो प्रयोग है ये जो है विकसित देशों के लिए किया जाता है, याद रखिए वृद्धि शब्द का प्रयोग जो है विकसित देशों के लिए किया जाता है, ठीक है, इसे याद रखिए। जबकि आर्थिक विकास यानी विकास शब्द जो है इसका प्रयोग अविकसित अर्थव्यवस्थाओं के संदर्भ में किया जाता है। दोस्तों ये विकास शब्द जो है इसका प्रयोग अविकसित यानी जो देश विकसित नहीं हो उन देशों के संदर्भ में किया जाता है, इसे आप याद रखिए, ठीक है। नंबर थ्री पर आप ध्यान दीजिए, देखिए क्वेश्चन क्या कहता है, आर्थिक विकास की माप कुछ सूचकांकों के द्वारा करें। दोस्तों आर्थिक विकास की आपको यहाँ पर माप करना है, उसे नापना है, ठीक है। आइए इसका आंसर हम लोग देख लेते हैं। देखिए आर्थिक विकास की माप निम्नलिखित सूचकांकों द्वारा कर सकते हैं। दोस्तों आपके सामने कुछ सूचकांक दिए गए हैं, ठीक है, जिसके द्वारा जो है आप आर्थिक विकास की जो है माप यानी उसे नाप सकते हैं, ठीक है। देखिए राष्ट्रीय आय, जिसको नेशनल इनकम कहते हैं इंग्लिश में, इसे आप समझिएगा राष्ट्रीय आय क्या होता है। देखिए राष्ट्रीय आय को आर्थिक विकास का एक प्रमुख सूचक माना जाता है। दोस्तों ये जो राष्ट्रीय आय है, ठीक है, इसको जो है किसी आर्थिक विकास का जो है प्रमुख सूचक माना जाता है, इसे आप दिमाग में डाल लीजिए अभी के अभी, ठीक है। इसके बाद आगे बात करते हैं। देखिए किसी देश में एक वर्ष की अवधि में, ठीक है, उत्पादित सभी वस्तुओं एवं सेवाओं के मौद्रिक मूल्य के योग को राष्ट्रीय आय कहा जाता है। आपके सामने यहाँ पर राष्ट्रीय आय का परिभाषा दिया गया है, ठीक है, इसे आप पढ़ लीजिए। देखिए दुनिया का कोई भी देश हो, ठीक है, अगर आपको उसका राष्ट्रीय आय निकालना है तो आपको क्या करना है, आपको करना यह है कि, कि देश में जो है एक वर्ष के समय में जो भी वस्तु का उत्पादन हुआ, जो भी वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन हुआ, ठीक है, उसका आपको मौद्रिक मूल्य निकालना है, मौद्रिक मूल्य निकालना है मतलब उसका दाम निकालना है, ठीक है, और दाम निकाल कर जो है आपको जोड़ देना है और उसी जोड़ को जो है आप कहेंगे राष्ट्रीय आय। समझे? किसी देश में जो है एक वर्ष के समय में जिस भी जितने भी वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन हुआ, ठीक है, उसका आपको दाम निकाल देना है और दाम को जोड़ देना है, वही उस देश का राष्ट्रीय आय हो गया। सिंपल सी बात है, ठीक है, पढ़िएगा समझ में आ जाएगा आपको। देखिए यहाँ पर सामान्य तौर पर जिस देश की राष्ट्रीय आय अधिक होती है वह देश विकसित कहलाता है। दोस्तों अगर कोई देश है, ठीक है, जिसका राष्ट्रीय आय ज्यादा है वह देश विकसित कहलाएगा, इसे आप याद रखिए, ठीक है। और देखिए जिस देश का राष्ट्रीय आय जो है कम होता है उसे हम अविकसित देश कहते हैं। दोस्तों जिस देश का राष्ट्रीय आय कम होगा उसे आप क्या कहेंगे? उसे आप अविकसित देश कहेंगे, ठीक है। और जिस देश का राष्ट्रीय आय अधिक होगा उसे आप क्या कहेंगे? उसे आप विकसित देश कहेंगे, समझे। अब यहां पर देखिए प्रति व्यक्ति आय, अब इससे आप समझ लीजिए। देखिए आर्थिक विकास की माप करने के लिए प्रति व्यक्ति आय को सबसे उचित सूचकांक माना जाता है। दोस्तों अगर आपको आर्थिक विकास की माप करने का काम दे तो आप क्या करेंगे? दोस्तों आप जो है प्रति व्यक्ति आय को को अपनाएंगे, क्योंकि ये जो है उचित सूचकांक है, ठीक है, इस बात को याद रखिए, ठीक है। यहाँ पर देखिए क्या आपके सामने, प्रति व्यक्ति आय देश में रहते हुए व्यक्तियों की औसत आय होती है। दोस्तों देखिए, देश की औसत आय बोलिए या फिर प्रति व्यक्ति आय बोलिए, एक ही बात है, दोनों में कोई अंतर नहीं है। यहाँ पर आपको सामने लिखा हुआ है प्रति व्यक्ति आय जो है ये देश में रहते हुए व्यक्तियों की औसत आय होती है, ठीक है। आगे देखिए, राष्ट्रीय आय को देश की कुल जनसंख्या से भाग देने पर जो भागफल आता है वह प्रति व्यक्ति आय कहलाता है। दोस्तों राष्ट्रीय आय को आप निकाल लिए, ठीक है, और उस आय में जो है देश की जनसंख्या से, देखिए राष्ट्रीय आय आप निकाल लिए, ठीक है, और उस आय में देश के कुल जनसंख्या से भाग दीजिए और भागफल जो आएगा वही भागफल प्रति व्यक्ति आय कहलाएगा, इसे आप याद रखिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर पर आप ध्यान दीजिए, यहां पर देखिए क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने है, बिहार के आर्थिक पिछड़ेपन का के क्या कारण है, ठीक है, बिहार के पिछड़ेपन को दूर करने के लिए कुछ उपाय बतावें। दोस्तों हमारा राज्य बिहार, ठीक है, ये पिछड़ा राज्य है, तो इसका कारण क्या है ये आपको बताना है, और, और पिछड़ेपन को दूर करने का उपाय भी आपको बताना है। आइए इसका आंसर हम लोग देखते हैं। देखिए सबसे पहले आपको लिख देना है बिहार के आर्थिक पिछड़ेपन के निम्नलिखित कारण है, ये आपको लिख देना है, ठीक है। नंबर वन में आपका है कृषि पर निर्भरता, ठीक है। देखिए यहाँ की अधिकांश जनता कृषि पर ही निर्भर है, ठीक है, लेकिन हमारी कृषि ही की ही कृषि की भी हालत ठीक नहीं है, ठीक है, हमारी कृषि काफी पिछड़ी हुई है। दोस्तों अगर हम बिहार की बात करें, ठीक है, तो बिहार के ज़्यादातर जनता जो है, ज़्यादातर लोग जो है वो खेती करके अपना जीवन गुजारते हैं, ठीक है, और बिहार की खेती की स्थिति जो है वो काफ़ी ख़राब है। यहाँ पर उपज जो है काफ़ी मात्रा में, काफ़ी कम मात्रा में होता है, ठीक है, जिस वजह से जो है बिहार पिछड़ा है, समझे। नंबर टू पर ध्यान दीजिए, देखिए क्या है इसमें, औद्योगिक पिछड़ापन, यानी फैक्ट्री भी जो है यहाँ का बहुत ही पिछड़ा हुआ है। किसी भी देश या राज्य के लिए उद्योग का विकास जरूरी होता है, लेकिन बिहार में औद्योगिक विकास कुछ दिखता ही नहीं है, ठीक है। दोस्तों देखिए अगर किसी देश या राज्य में फैक्ट्री खुलेगा, इससे क्या होगा, इससे लोगों को रोजगार मिलेगा, ठीक है। लेकिन बिहार में क्या है कि फैक्ट्री जो है बहुत कम मात्रा में है, ठीक है, जिस वजह से जो है यहाँ पर रोजगार नहीं है, जिस वजह से यहाँ पर गरीबी है, ठीक है।
नंबर तीन देखिए, बाढ़ तथा सूखे से क्षति। बाढ़ तथा सूखे से क्षति, यहाँ पर देखिए, बिहार के उत्तरी क्षेत्र में बाढ़ और दक्षिणी क्षेत्र में सूखा का मार झेलना पड़ता है। दोस्तों बिहार का जो उत्तरी भाग है, ठीक है, वहां पर जो है बाढ़ बहुत अधिक आता है, ठीक है। लेकिन जब आप बिहार के दक्षिण भाग में जाइए तो वहां पर सूखा जो है बहुत अधिक रहता है। तो ये एक बहुत बड़ा कारण है पिछड़ापन का, ठीक है। नंबर चार देखिए, गरीबी। गरीबी, बिहार एक ऐसा राज्य है जहां गरीबी का भार काफी अधिक है, इसके चलते भी बिहार पिछड़ा है। दोस्तों बिहार में देखिए, बिहार में क्या है, यहाँ पर गरीबी जो है ये बहुत अधिक है, ठीक है। बिहार में क्या है, गरीबी जो है बहुत अधिक है, इस वजह से बिहार पिछड़ा राज्य है, समझे। नंबर फाइव देखिए, तेजी से बढ़ती हुई जनसंख्या। दोस्तों बिहार में जनसंख्या काफी तेजी से बढ़ रही है, इसके चलते विकास के लिए साधन कम हो जाते हैं। देखिए जनता अधिक है, लोग अधिक है और साधन कम है, समझे। यानी तेजी से बढ़ती हुई जनसंख्या, यानी क्या हुआ, बिहार में जो है जनसंख्या काफी तेजी से बढ़ रहा है, ठीक है, लेकिन साधन जो है वो कम हो रहे हैं, इस वजह से यहाँ पर गरीबी है, पिछड़ापन है, ठीक है। अब आप यहाँ पर देखिए, बिहार के पिछड़ेपन को दूर करने के उपाय। दोस्तों अब आइए पिछड़ेपन को दूर करने के उपाय के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, समझिए बातों को। बिहार में पिछड़ेपन को दूर करने के लिए निम्नलिखित उपाय किए जा सकते हैं। दोस्तों बिहार में जो है पिछड़ेपन को दूर करना है, इसके लिए कुछ उपाय दिए गए हैं, उपाय को आप पढ़ लीजिए। नंबर वन देखिए क्या है, कृषि का तेजी से विकास। दोस्तों कृषि यानी खेती, इसका तेजी से विकास, पढ़िए बातों को। बिहार में कृषि ही जीवन का आधार है। दोस्तों आपको पता है कि बिहार में जो है लोग खेती पर निर्भर होते हैं, ठीक है। यहाँ जो है कृषि ही जीवन का आधार है, अतः कृषि में जो है नए यंत्रों का प्रयोग किया जाए। दोस्तों देखिए, अगर यहाँ की जनता जो है कृषि पर निर्भर है तो एक काम करते हैं कि कृषि को ही कुछ मतलब आधुनिक बना देते हैं, यानी कृषि का ही जो है विकास कर देते हैं। इसलिए कहता है कि कृषि में जो है नए यंत्रों का उपयोग कीजिए ताकि अधिक से अधिक जो है उपज हो सके और आपका इनकम जो है वो बढ़ सके, ठीक है। नंबर टू पर ध्यान दीजिए, उद्योगों का विकास, फैक्ट्री का विकास। देखिए, उद्योगों का विकास किया जाए ताकि लोगों को रोजगार एवं का अवसर मिले। दोस्तों, फैक्ट्री खुलेगा तभी जो है लोगों को रोजगार मिलेगा, ठीक है, इस बात को याद रखिए। नंबर थ्री पर ध्यान दीजिए, जनसंख्या पर नियंत्रण, इसे पढ़िए। राज्य में तेजी से बढ़ती हुई जनसंख्या पर रोक लगाया जाए। दोस्तों देखिए, बिहार में जो है जनसंख्या काफी तेजी से बढ़ रहा है, ठीक है, तो कहता है कि इस जनसंख्या पर आप रोक लगाइए, ठीक है, परिवार नियोजन कार्यक्रम को जो है लागू कीजिए, यही सारी बातें कहता है। नंबर फोर पर ध्यान दीजिए, देखिए बाढ़ पर नियंत्रण, इसे समझिए। बिहार में विकास, बिहार के विकास में बाढ़ एक बहुत बड़ी बाधा है। बाढ़ पर नियंत्रण के लिए उपयुक्त कदम उठाना चाहिए। यहाँ पर बाढ़ होगा, ठीक है, टाइपिंग मिस्टेक हो गया है। तो बाढ़ पर जो है नियंत्रण के लिए जो है उपयुक्त कदम उठाने के लिए कह रहा है। दोस्तों आपको मैंने बताया कि बिहार में जो है उत्तरी भाग में बाढ़ आते रहता है, जो फसलों का नुकसान कर देता है। इसलिए कहता है कि बिहार के विकास में जो बाढ़ एक बहुत बड़ी बाधा है, ठीक है, इसीलिए बाढ़ पर आप नियंत्रण लगाइए, तभी बिहार का विकास संभव हो सकता है। नंबर पांच देखिए, गरीबी दूर करना, गरीबी, ठीक है, बिहार में जो है गरीबी का सबसे अधिक प्रभाव है। दोस्तों बिहार में क्या है, गरीबी बहुत ज्यादा है, ये आपको पता ही है, ठीक है। गरीबी रेखा के नीचे लगभग बयालीस प्रतिशत से अभी अधिक लोग यहाँ पर जीवन बसर करते हैं। दोस्तों बिहार की जो जनसंख्या है, ठीक है, इस जनसंख्या का बयालीस प्रतिशत से अधिक लोग जो है गरीब हैं। देखिए बिहार में जो है बयालीस प्रतिशत से अधिक लोग गरीब है, इसे याद रखिए, ठीक है। इनके लिए रोजगार की व्यवस्था किए जाए। दोस्तों अगर इस गरीबी को कम करना है तो रोजगार जो है इसका व्यवस्था करना ही पड़ेगा। क्वेश्चन आंसर आपका कंप्लीट हो गया। दोस्तों टेलीग्राम ग्रुप का चैनल आपके लिंक में डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, उसमें आपको ज्वाइन हो जाना है, ठीक है, जिससे आपको सारे अपडेट मिलते रहे। और चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। थैंक यू दोस्तों।